जाहें दोस्तों स्वागत है आपके इस वीडियो में आई इस वीडियो में बात करेंगे एक अच्छे इंपोर्टन टॉपिक्स का आपके कंटेंपरी इंडियन एजुकेशन के बहुत इंपोर्टन टॉपिक कही वार आपसे बीडियर में जवाल पुछा जाता है कि माधिमिक सिख्छा आयोगयाने कि मुदालियर आयोग के बारे में कि बताई कि इसका ुद्देश कया था इसकी घठन क्यों की गई-कब की-गई-किंस कारे छेत्र में इंका कारे था क्या समच्चाय मुनें बताई माधिमिक सिख्छा की और उन्होंने Siha 2021 क्या दी है सूझ ऑसे इम ज जानेंगे मुदालियर आयोग को मुदालियर आयोग दोस्तों अगर आपती थी की बात करें 1952 उस समय जब भारत जस्ट आजाद हुआ था सेटारीस में आजाद और बावन तिरपन में एक सिक्षा के सुधार के लिए एक कमेटी की गठन की गई एक आयोग की गठन की गई और आयोग से कहा गया कि उससे में ततकालीन जो मादेमिक सिक्षा बेवस्ता है उस पर रिसर्च करिए और उस पर सुझाओ दीजिए दोस्तो के द्वारा ही आदोनिक सिक्षा की नियू रखी गई और एवं इसके आयोग ने विविनिस हुझाओ दिये और इसके कारेच्षे ते मुद्यस भी भारतिय इस्तिति को ध्यान में रखते हुए इसका नेडर किया गया कहने कि मतलब दोस्तों अब जब आपका आजादी आप की गंदे का कारेकाल होगा इन सारे चीज़ों पे बात करें बात करने कе लिए इन सारे चीज़ों पर अध्धयन करने के लिए किधि के किガई थी तो देखिए वदा इसको समझेए डीटियर समें सब्सेंद्स सब्सक्रांज के इसकी बएं जोर्फार्थन कि ती 23 सितंबर 1902 को मदरास विश्विद्याले के ततकालिन कुलपती डॉक्टर लक्ष्वन स्वामी मुदालियर जी की अध्यक्षता में माद्यमिक सिख्षायों की गठन हुई कहां के कुलपती ते मदरास विश्विद्याले के कुलपती ते उस समय के डॉक्ष्वन स्वामी मुदालियर जी वो इस आयोक के अध्यक्ष थे इसलिए इस आयोक को मुदालियर आयोक भी कहा जाता है तो आयोक के अन्य सदस्यों की बात करें तो डॉक्टर के ल, श्रि माली, डॉक्टर के जी से यह दिन, स्रीमती हंसा महता, स्री जॉन क्राइट्स्ट और स्री केरत रोस्ट विलियम्स के नाम भी सामिल हैं तो यह लोग भी क्या थे इस संगठन के हिस्सा थे इसके अद्यक्ष कौन थे वाईट इसके अद्यक्ष थे उस समय के तत्कालीन, कुर्पती, डॉक्टर, लक्ष्वन, स्वामी मुदालियर जी वो सकी कやってy और इसारी इनको मुदालियर आयोग भी कहा जाता है, चीक है। तो आयो की कारेच्षेत्र की बात करें कि आयो को क्यों बनाया गया इसका उद्धे से क्या था और कहां कहां इसको कारे करना था कहां कहां इसको सर्वे करना था तो सबसे पहले तो हमें यह देखना था कि भारत के राजी में माधिमिक सिक्षा अस्तर के अनुसासन की समिच्छा करना कि चात्र अनुसासन की समिच्छा करना कि विद्यार्थियों का अनुसासन कैसा है वचे आ रहे हैं पढ़ने की नहीं आ रहे हैं समय से आ रहे हैं कैसे उ लिधा सारे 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 सा जान के भारत के सी जार्व और ए ऑपर के सुधार हुद्र में पीडा पोड़ाइड से लिए सद्शा वरे साही है, भारत में क्या आधिमिक दाये नाय। में को स्टड़ी सबी राजियों में माधिमिक सिक्षकों के वेतन एवन सेवा सर्थ है कि टीछर्स की साथे कितनी होई चाहिए क्या सेवा सर्थ रहेगी कितने घंटे का पढ़ाना रहेगा कब आना होगा क्या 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 और कारे होंगे इसके बारे में अध्यन करना था इस कमेटी को और अपनी सुझाओ देनी थी चौथा दोस्तों भारत के माधिमिक सिक्षा की समस्याओं का अध्यन कि क्या क्या समस्याओं आ रही हैं बहुत ऐसे जगह थे जहां पर बालिकाएं पढ़ने नहीं जाती थी और बालिका क्या सोच है तो एक काफी लंबा आर्सा तो उस समय सिक्षा बेवस्ता आप सोचे ना उस समय अगर कोई पांच वी तक भी पढ़ा होगा ना तो बहुत पढ़ा लिखा कहा जाएगा उसमें अगर पांच वी तक पढ़ा होगा तो डैफिनेटली उसकी जॉब तो लगनी लगनी है मतल समय से आए या क्या समझा है उसके माध्यालों की स्थिक आथियं कि सिस्ति व१ि शुजहा देना था इस आयोक को ठीक है अगला पॉongंट देखेंग और कौन सा शेतरबिन को काम करना था कि भारत में अध्यमिक सिक्छा रुदेभर होगा और सिच्छा के अस्तर क चका प्राइमरी अपर प्राइमरी सेकेंडरी हायर सेकेंडरी इसके बारे में और इसके बारे में उद्देश अधार का ब्रवारत के माधिमिक शिक्चा के अस्तर का अध्यन करना यह सारे वह क्या कर दिया है कि अब ही हमारे यहां समस्याएं क्या है हमें किस हित्र में सुधार करना है तो मुधालियर आयोग ने अपनी प्रतिवेदिन में सरवप्रथम ततकालीन मादिमिक सिछ्छा आयोग की की दोसों को सरकार के ध्यान आकर्षित करने के लिए सबसे पहले समस्याइं बताई कि हमारी पास क्या समस्याइं हैं उसको हम कैसे हल करें लिए बाद में उन्हें दूर करने के लिए मादमिक सिक्षा के अधिक प्रवसारी बैल के मुदालेर कमिशन ने अपने सुझाओ प्रस मादिमिक सिख्चां की पहले देख लेते कि उन्होंने कैसे समास्यां बताियें फिर उसके बार देखिएंगे कि वर्लेते सुजां उन्होंने क्या बता है जीवन से जुड़ा हुआ सिक्षा विवस्ता नहीं है उन्हें ऐसा लगा दूसरी समस्या उन्होंने बताया कि सिक्षा को जो विधी है जो पढ़ायने का तरीका जो मेथड़्स अफ टीचिंग है वह बहुत ज्यादा लाब दायक नहीं है सिक्षण विधी नहीं का पर्योग नहीं किया रहा है उचित सिक्षण विधी का मैज сп dont पूसरी तरीके से नहीं पढ़ाया जा रहे है तो इस कमेटी को यह लगा उन्हों सेयों की अंदर नितिम हमें आगे बढ़ने ज़ादा नहीं हो पार है कि रिजुट के मैं अनुसासना नितिक्स अंदर आ काम नहीं कर रहा है इसको और बैतर बना रहा चाहिए तो उन्हें इन्होंने यह समस्या लगी पाच्वा दोस्तों मादेमिक सिक्षा की परिच्छा व्यवस्ता को उचित नहीं माना कि जिस तरीके से केवल हम टेस्ट ले लेते हैं उनकी जानकारी के दार पर उनकी एक पक्ष माज से नहीं जोड़ता है सार्विगर विकास नहीं करता है केवल एक चीज पर विकास करता है तो उनको लगा कि हमारा जो पार्टे करम है वह बिल्कुल सही नहीं उचीत नहीं तो इन सारी समस्याओं को अध्या करने को बाद केंद्र सरकार को प्रस्तुत करने को बाद क्या आयोक का सुझाओ है और आप सुझाओ जब देखेंगे तो आपको लगे का कि हां सच में यह आधुनी सिक्षा का आधार है आधुनी सिक्षा का यह क्या है नहीं हो देखें सबसे पहले उन्होंने कहा कि 11-17 उम्र के चात्रों के लिए इसकी आउदी 7 वर्स होनी चाहिए ा कि जैसे 11-17 साल 1610 11 si इन 7 सालों को उन्होंने मादिमीक शिख्षा का च्शेत्र मना जाये और उसे मівीक शिख्षा की अंद्रसा के रखने चाहिए अब मादिमीक सिख्षा के बात्सुरू होने क चाहिए पहले प्राफ्मिक सिक्षा दीजिए ठीक है एक से पांच तक प्राइमरी एजूकेशन दीजिए फिसक बाद 6, 7, 8, 9 10, 11, 12. तक माद्यमिक सिक्षा दीजिए उस आयोग ने इसको बताया ठीक है और माद्यमिक सिक्षा को वी दो भागों में डिवाइड कर दिया पह आपने प्रात्वी क्लास का बिए सेंटर जाता था जिसी оп loss चुल में एक बर सब्राइन, छह साथ आठ था सीनियर बेजिक चिक्षा लीना के बाद फिर आथफ़ी क्लास को एक बारख bajने एक दैम पर था फिर दस्वी में बारभ adap नेका बचि किवल सब्रह बर ले Gewerkन walked बहुत सारे स्कूलों में बहुत सारे बोर्ट में 12 के इक्जाम से भी उसी स्कूल कॉलेज में हो जाते हैं अभी इस से में क्या रखा गया था पहले पांचवी ते आपकी प्रांथमी के एजुकेशन होगी फिर पांचवी में बोर्ड एक्जाम होगा फिर तीन साल आपको और विकलांग छात्रों के लिए अलग से विजिस्ट इस्पेसिल स्कूल रहे हाला कि अभी जो है वो इस इडुकेशन के बात नहीं की जाती है अभी इंक्लूजिव एजुकेशन सम्मा वेसे शिक्षा के बात की जाती है बालिकाओं के लिए अलग से विध्याले हो और किसी को विज्ञान के चेत्र में जाना है जा सकता है किसी को किर्षी के चेत्र में जाना है जा सकता है किसी को खेल के चेत्र में जाना है वह भी जा सकता है तो इस तरीके से बहु उदेश्य मुल्टी परपस होने चाहिए इसकूल के पाठेगरम की ठीक है अब अगला पॉइं है कि बच्चों गंदर लीडर्शिप कॉल्टी डेवलपनी होती है और चात्रों का जीव का पार्जन कर सके है मतलब बच्चे का अगर इसकूली सिख्चा प्राप्त कर रहे हैं travelling करते हैं तो जैसे अनकी जीव का पार्जन नЙेक बं जाय है कि वह कमा खा सके है चात्रों में लोक्तांत्रिक नारिक्ता के गुड़ों का विकास हो, डेफिनिटली वो देश से जुड़ें, देश की वावनाव को समझें, देश की जरुदों को समझें, देश का सम्मान करें, और लोक्तांत्रिक, लोक्तांत्रिक मतलब सम्मान भी करें, दूसरे का सहयोग के साथ चले तो लोकतांतरिक गुड़ों का विकास हो तो यह उद्देश से उन्हों ने रखा कि इन उद्देशों को हमें सिक्षा का उद्देश बनाना चाहिए कि बच्चे जब पढ़े तो उनके अंदर गद यह भावनाएं विक्सित हो अब उन्होंने पार्टेचरिया संब संब्दित पार्टेकरम की संब्दित क्या सुझाओ दिए यह आयोग थी मुझालियर आयो उन्होंने पार्टेकरम को कैसे बनाने के लिए कि हमारा पार्टेकरम कैसा होना चाहिए तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि हमारा पार्टेकरम वह वास्तविक इस्तिति के फोर समाच के साथ जोडने वाला पार्टकर में गें चय基本 खीव लचील होना ज़ीए, जिसमें सार। इसलिए में लचील होना हे पार्टकरम करने हिरे लचील हो एक लिधंव dbraक्षीबण मुझना से सांबंध हो workflow curriculum एक प्रजेक्ट किरियाएं से सांबंध हो और particular में एसे भी रखे जाएं जिसके तोरा खाली समय में बच्चे लाब उठा सके सदूपयोग कर सके कहने की बात है खेल संबंधी चीजे भी हो स्काउट गाइड चीजे भी हो इखाली समय में बच्चे पढ़ाई के साथ सीखे भी समय का सदूपयोग भी वह सीखे भी और चीजे उनकी डिवलब भी तो जैसे खेल बहुत अच्छी चीज़ है तो वह सब भी चीज़े क्या हो जी वह नहीं चाहिए त्राइट नेक्स्ट म सब्सक्राइब तो भारत की सिखे वी स्टर वह सब्सक्राइब बच्चों के माथमीक अस्थर का सिख्चा तथा at प्रदान की जाया मतलब माध्यमिक अस्तर तक कहा गया था कि या किया जाए बच्छों को निशुल्ख सिक्छकों के बच्छों को ओहो बहुत अच्छी बात है यहा पर कास यह की चाहिए के मतलब है दोस्तों मैं जो यह आयोक बनी जी उसने कहा था कि जो टीचर है बढ़ टीचर के बच्चों को माधिमी गस्तर तक आप निस्वल को सिख्चा परदान करें ठीक है ठीक है तो टीचर के क्या टीचर के जो बच्चे उनको फ्री में सिख्चा दी जाए बा सब्सक्राइब दोस्तों सिक्षकों को ट्यूचल पढ़ाने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए तो इससे में आयोग ने कहा कि फिर उसे ना पैसे वर्थ को फिर सिक्षा एक व्यवफसाय बन जाता है सिक्षकों को मुफ्त चिकितस स्विधा उपलब्द प्रदान की जानी चाहिए वाँ क्या ओफर ता यार समान यह कारे करने वाले सिक्षकों को एक समान वेतन दिया जाना चाहिए सब्सक्राइब जिसकी योगेतां समान हो और जो कर उस चपी कि पड़ा रहा है उन सभी एक समान को एक एक समान को एक जैसा और पालों को एक जैसा टीचर की सेल्डिक णोरी तो यह जो सुझाओ था वो टीचर के बारे में था एक एक पॉइंट को ऐसे ध्यान में रखिए बस ऐसे हसते खेलते डिसकस करते हुए जब ध्यान में रहेगा जब एक्जाम में आगे बहुत अच्छे से आप लिख लेंगे ठीक है कोई समझ से नहीं बच्छो आईए अगर देफिनिट्ली एस चीजों को दिया जाए हाथ से बनाने वल चीज देऊ हाथ से बनाने वल चीज बनाने वल चीज अलिकby कीशों में बहुत देषिये स्कूल में नरूप बनाया जाए तो यह दोस्तों वेवसाइक सिख्षा के बारे में उन्होंने सुझाओ दिये थे कुछ और भी सुझाओ दिये गए थे जैसे परिच्छा समवन्दित सुझाओ यहां पर मेंशन नहीं लेकिन इतना काफी है ठीक है अगर आप इतना पढ़ लेंगे समझ है क्या थी और इसके बारे में विस्तित आपने जाना है इतना ही जानना है आपको इस टॉपिक बहुत विस्तित दोस्तों बहुत बड़ा है अगर आपको पॉइंट वाइस देखेंगे ना फिर उस पॉइंट में भी कई चीज़े में तो सबको आप एक्जाम पर लिख पा मुझे अच्छा लगा कि मैं ऐसे मेरी भी प्रिपरेशन हो गया मुझे भी यह चीज़े यह टॉपिक लियर हो गया मैं आसा करता हूं आपको भी समझ में आ गया रहो तो आप सभी को थाइक यू सो मच बहुत बहुत शुक्रिया और थैंक्स पर वचिंग मतलब बहुत काम कर रही हैं आप ऐसे काम करें आगे बड़े चीक है पेमेंट आपको टाइम से मिल जाए तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को वीडियो के दोस्तों कमेंट में अपनी राय दे कैसे लगा आपको वीडियो आगे कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी आप म कर दो?